सबका साथ, सबका विकास, ये हमारा मंत्र जल, थल, नभ में भी एक ही समान है। पूरे विश्व को एक परिवार मानते हुए, वसुधैव कुटुंबकम की भावना को आगे बढ़ाते हुए भारत अपने वैश्विक उत्तरदायित्वों को लगातार निभा रहा है। भारत अपने साथी देशों के लिए उनके संकट के समय फर्स्ट रिस्पॉन्डर बना हुआ है और इसलिए जब श्रीलंका में बाढ़ आती है तो भारत की नौसेना तत्परता से मदद के लिए सबसे पहले पहुंच जाती है। जब मालदीव में पानी का संकट आता है तो भारत से जहाज भर भर के पानी तत्काल पहुंचाया जाता है। जब बांग्लादेश में चक्रवात आता है तो भारत की नौसेना बीच समंदर में फंसे बांग्लादेशियों को बाहर निकाल करके ला करके मानवता का काम करती है। म्यांमार तक में तूफान से पीड़ित लोगों की मदद के लिए भारतीय नौसेना पूरी शक्ति के साथ मानवीय दृष्टिकोण से मदद करने में कभी पीछे नहीं रहती है। इतना ही नहीं, यमन में संकट के समय जब भारतीय नौसेना अपने साढ़े चार हजार से अधिक नागरिकों को बचाती है तो साथ में 48 देशों के और देशों के व्यक्तियों को भी सुरक्षित संकट से बाहर निकाल करके ले आती है। भारतीय डिप्लोमेसी और भारतीय सुरक्षा तंत्र का मानवीय पहलू, ये भारत की विशेषता है, ये हमारी विशिष्टता है। मुझे याद है जब नेपाल में भूकंप आया था तो कैसे भारतीय सेना और वायुसेना ने राहत कार्यों की कमान संभाली थी। 700 से ज्यादा उड़ानें, 1000 टन से ज्यादा की राहत सामग्री, हजारों भूकंप पीड़ितों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, सैकड़ों विदेशी नागरिकों को बाहर निकालना, ये मैत्री भाव भारत के जहन में है, भारत के स्वभाव में है। भारत मानवता के इस काम को किए बिना कभी रह नहीं सकता है। साथियों, समर्थ और सशक्त भारत सिर्फ अपने लिए नहीं, संपूर्ण मानवता के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका रखता है।